tv9 के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं प्रतिमा मिश्रा और आज जो शख्सियत मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं उनको किसी इंट्रोडक्शन की, किसी तारीफ की, तारुफ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। मेरे साथ मौजूद है nagaland bjp के अध्यक्ष। इनको आपने Twitter पर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर छाए हुए देखा होगा। नाम है इनका Temjen Imna Along. और बता दूं आपको, Nagaland सरकार में मंत्री हैं, लेकिन इनकी तारीफ ये भी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इनके जबरा फैन हैं।
वो तो लोग कहते हैं, मगर मैं प्रधानमंत्री जी का फैन हूँ, वो हमारे गुरुजी है।
मन से हमने ये भी देखा है, सुना है कि वो बहुत मुस्कुराते हुए, चेहरे पर बड़ी सी स्माइल लिए हुए कह रहे थे कि मैं इनको सुनने आया।
नहीं, वो उनका बड़ापन है ताकि कि वो एक कार्यकर्ता का बातों को भी उसकी मन में है, तो वो हमारे लिए तो वो बहुत बड़ा सौभाग्य की बात है।
आपके वन लाइनर्स की बड़ी तारीफ होती है, ये सब आप, अ, खुद लिखते हैं या इसमें आपकी कोई मदद भी करता है?
नहीं, मदद भी करते हैं, मगर कोपचे वाले बात तो होता ही है ना, तो उस हिसाब से चलते हैं वो।
तो इस कॉन्वर्सेशन में आपको राज भी खोलने होंगे कि खोपचे वाली बात जो है वो कैसे होती है, कब होती है, कौन डिसाइड करता है कि कब क्या कैसे लिखना है।
नहीं, कोपचे वाली बात जो होते हैं उस सिचुएशन के हिसाब से होते हैं, और हम लोग एक नैरेटिव बिल्डिंग करते हैं, सिर्फ एक हंसने वाला और वो सब बातें नहीं, मगर एक नैरेटिव बिल्डिंग करते हैं जो लोगों को खुशी हो, लोगों को हंसी हो। और हम लोग राजनीति में हैं, सब बहुत गंभीर से रहते हैं। आजकल राजनेता लोग हंसते नहीं हैं, बहुत कम लोग हंसते हैं।
ये तो आपने सच कहा, राजनेता लोगों को हंसते हुए हम देखा, और मैंने देखा आज आपने एंकर्स पे भी टिप्पणी की, एंकर्स भी बहुत आपको कम हंसते हुए नजर आते हैं। मैं तुम, आप मुझे भी इस श्रेणी में रखेंगे क्या?
नहीं, वैसा नहीं है, एंकर्स लोगों को तकलीफें होते हैं, you know, वो लोग ज़्यादा हंसे तो भी गड़बड़, ना हंसे तो भी गड़बड़।
हाँ, तो आपने ये, आपकी ये बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि हंसना भी बहुत ज़रूरी है। तो ऐसा कोई किस्सा ज़रा सुनाइए हमारे दर्शकों को जो कि आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कभी हुआ हो, जिसमें, जिसे सुनकर हंसी भी आए लेकिन शायद उसमें कोई मैसेज भी छुपा।
नहीं, हंस
अच्छा, आपकी दिल्ली आने की कहानी बड़ी दिलचस्प है जो दर्शक जानना चाहेंगे। जब आप दिल्ली आए थे पहली बार, वो एक्सपीरियंस कुछ अलग था, कुछ जु-, जुदा था।
दिल्ली पहले बार जब आया वो हंसी का पात्र नहीं है, वो बहुत मेरे लिए गंभीर बात हो गया था कि हम छोटा सा राज्य से थे, यहाँ आया रेलवे स्टेशन में लाखों लोग देखना, उसके बाद मालूम होना कि हमारी देश के लोग हमें नहीं जानते, व्यक्तिगत नहीं राज्य को नहीं जानते हैं। उसके बाद मालूम होना कि नागा लोग तामसी खाना ज़्यादा खाते हैं वहाँ, तो उस तरह यहाँ सब कुछ खाते हैं क्या, आदमी को भी खाता होगा। इन सब चीज़ों के बातों को हम लोग देखा और
और इस तरीके से आपसे भी किसी ने पूछ लिया था कि क्या हमने ऐसा सुना है कि Nagaland के लोग जो है वो आदमी खाते हैं?
बहुत लोग, बहुत लोगों ने, हाँ, कई लोगों ने पूछा।
आपसे कई लोगों ने ऐसा पूछा।
मतलब जो लोग मन में है वो बोलते हैं ना, जो सुना है वो बोलते हैं, इंफॉर्मेशन के तौर से। नॉलेज नहीं था कि Nagaland कहाँ है, कैसा है, या पूर्वोत्तर में असम के सिवा तो कोई और राज्यों को नहीं जानते थे हमारे लोग, चंद लोगों को छोड़ के, तो उसका गलत नैरेटिव बना हुआ था। मगर आज के दिन अलग है, आज के दिन बहुत लोग समझते हैं, बहुत लोग पूर्वोत्तर आते भी हैं और वहाँ की संस्कृति, रीति रिवाज, सोच विचारों के साथ वो लोग समझ के चलते हैं।
और दिल्ली में जब पहली बार आपने कदम रखे, वो एक्सपीरियंस भी ज़रा शेयर कीजिए आप। मैंने सुना है कि आपके लिए वो बहुत बड़ा शौक था, ऐसा क्यों?
नहीं, मैं जैसा कहा, पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन इतना विशाल है कि आप सोच सकते हैं कि हमारी सबसे बड़ा शहर में उस समय पचास हज़ार से एक लाख आबादी होता है, वो भी एक साथ तो नहीं देख सकते हैं ना। वहाँ तो रेलवे स्टेशन में करीबन पैंतीस चालीस प्लेटफॉर्म में इतना आदमी माल लेके हो, कूली हो या काम करने वाला, उस समय में, और सामने में वो बड़ा बड़ा बेल, हमारे यहाँ की जो बेल है वो छोटा छोटा होता है, यहाँ तो छः सात फुट का बेल भी देखा, तो उस समय उन सब चीज़ों को देख के तो चौंकेंगे नहीं।
एक कल्चरल शॉक रहा होगा आपके लिए।
बहुत बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, मगर अभी नहीं, अब नहीं,
हम्म, अब नहीं। अच्छा, आप तो कई बार दिल्ली आना होता है, बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल है तो मैं पूछ लेती हूँ, थोड़ा पॉलिटिकल नहीं कहूँगी इसे सवाल को, लेकिन क्या दिल्ली की राजनीति में भी आने का कोई प्लान है आपका फ्यूचर में?
नहीं, नहीं।
अभी
हमारे बड़े जो कहेंगे उसके हिसाब से चलेंगे, मगर अभी हमारे ख्याल से हमारे राज्य में मेहनत करना जरूरी है। हम भी तो इंसानी तो है, कमियां हैं बहुत, कमजोरियां हैं, राजनीति सीख रहा है, मगर गलत वाला राजनीति नहीं, हमारे लोगों के लिए उपलब्धि हो, देशवासियों के लिए उपलब्धि हो, सीख रहा हूँ धीरे धीरे से। थोड़ी ऐसा होता है कि डिजिटल मीडिया में थोड़ा नाम चल गया तो राजनीति दिल्ली आ जाए, ऐसा
थोड़ा नाम तो नहीं चला आपका।
नहीं, वो कुपचे वाले बात है।
<laughs> अच्छा, ये बताइए कि खाने पीने के शौकीन तो आप होंगे, तो Nagaland का खाना और जब आप दिल्ली आते हैं दोनों के खाने में भी अंतर है, लेकिन दिल्ली के कोई कुछ ऐसा खान पान जो आपको पसंद हो, या आप मुंबई में भी काफ़ी समय तक आप मुंबई रहे हैं, वहाँ का कुछ ऐसा जो खाने में आपको पसंद हो?
नहीं, ऐसा कुछ तो नहीं है कि ये ज़्यादा पसंद करता हूँ। छोले भटू-, भटूरे अच्छे लगते हैं, हाँ, समोसा तो ऑल टाइम फेवरेट,
छोले भटूरे अच्छा लगता है। समोसा आपका ऑल टाइम फेवरेट है। और मुंबई का कुछ पर्टिकुलर?
वड़ा पाव, कांदा भाजी, वो सब अच्छा है।
हम्म,
आपको मालूम है बम्बई में प्याज को कांदा बोलते हैं।
जी बिल्कुल, मैं जानती हूँ, मेरी पैदाइश मुंबई की है।
ओह, तो लोखंडवाला की जो जगह है उसके सामने में बहुत बड़ा वड़ा पाव और कांदा भाजी, मिसल पाव, ये सब मिलते थे। आज मिलते या नहीं मालूम नहीं है, फिर भी उस समय पाँच रुपये में एक वड़ा पाव खाते थे, बहुत बढ़िया होता है।
जी। अरे वाह। मुंबई का आपका स्ट्रगल रहा या फिर वो टाइम पीरियड आप उसको अपना लर्निंग पीरियड मानते हैं? आपने मुंबई में भी एक लंबा व्यक्त, वक्त व्यतीत किया।
हाँ, बहुत स्ट्रगल एंड लर्निंग, स्ट्रगल भी किया, सीखा भी हूँ। उस समय मालूम नहीं था कि क्यों है वहाँ, मगर जो कुछ भी होता था काम करते थे, मेहनत करते थे, मगर आज उसका उपलब्धि हो रहा है कि लोगों की सोच विचारों को समझना, वहाँ के लोग कैसे सोचते हैं, कि उनके रीति रिवाज कैसे है, संस्कृति कैसे है, और उनकी भावनाओं को समझना। तो उसी तरह उत्तर भारत में भी वैसे ही हुआ है। तो आज चाहे हम दोनों देखने में अलग अलग हो, आपका नाक लंबा है, मेरा नाक चपटे है, आँख बड़ा है आपकी, मेरा छोटा है, फिर भी भावनाओं को समझता हूँ, तो उसी से तो लेके चलना है।
एक आपने बहुत महत्वपूर्ण बात की और जो मैंने भी देखा है, क्योंकि मेरे दोस्त रहे हैं और मैंने नॉर्थ ईस्ट में ट्रैवल किया है, बहुत राज्यों में नहीं, कुछ राज्यों में ट्रैवल किया है, और एक ये बहुत गंभीर विषय भी है जिस पर बात करनी चाहिए कि क्या आप मानते हैं कि नस्लभेदी टिप्पणियाँ होती हैं? और मैं इस माध्यम से अपील भी करना चाहूँगी कि अगर कोई भी एक परसेंट भी ऐसा करता है तो ये बहुत शर्मसार कर देने वाली बात है, नहीं होनी चाहिए। पर आप मानते हैं कि ये होता है?
नहीं होता है, ये होता है, मगर हम ये भी कहते हैं कि लोग, हम सबों को सब जानना चाहिए कि हम सब इंसान हैं पहले, और एक दूसरों की रीति रिवाज, एक दूसरों की खान पान, सोच विचार को आदर करना चाहिए। बहुत लोग दिल में बहुत दुख हो जाते हैं उन चीज़ों से। आप और हम तो समझते हैं, मगर बहुत लोग तो उन चीज़ों का एक्सपीरियंस को वापस लेके आते हैं, तो एक माहौल बन जाते हैं वहाँ, एक माहौल बन जाते है कि अच्छा वो लोग वैसे ही है। वो एक व्यक्ति के कारण बहुत लोगों के ऊपर वो माहौल बना जाते हैं। तो जितना तक हम इन चीज़ों को अवॉइड करें, प्रैक्टिकल बातों को लेके चले, एक दूसरों के साथ चलने का कोशिश करें, तो वो बहुत अच्छा होगा। और इन सालों में बहुत कमियां हुआ है, बहुत कम हुआ है इन नस्लवादी का जो भी टिप्पणियां हैं, उन सब चीज़ों को काफ़ी कम हुआ है।
आ, फिल्मों के शौकीन हैं आप?
हाँ,
बॉलीवुड या हॉलीवुड?
दोनों।
दोनों। तो आखिरी फिल्म कौन सी देखी फिर आप?
तीन तीन दिन पहले ट्रांसफॉर्मर,
कैसी लगी आपको?
ये बात है, ट्रांसफॉर्मर फिल्म बहुत बढ़िया, उनकी सीरीज है, दो तीन पार्ट्स में है।
जी जी।
आप लोगों को भी देखना चाहिए। मुझे कुछ पैसा नहीं मिला है ये बोलने के लिए।
इससे पहले के ट्रांसफॉर्मर्स मैंने देखे हैं, हाँ, लेटेस्ट मैंने नहीं देखा।
यहाँ आपने देखे, अभी लेटेस्ट वाला ट्रांसफॉर्मर देखना चाहिए, वो भी मैंने डीएलएफ ये साकेत में देखा, और ये फोर डी एक्स का एक्सपीरियंस मुझे कभी नहीं हुआ था।
जी।
तो काफ़ी भूख लग के शाम को पहुंचा, तो पॉपकॉर्न का बड़ा सा एक टोकरी में लेके घुस गया। जिस समय कुर्सी कुर्सी में बैठ गया, इतना हिल रहा था कुर्सी कि मतलब ऐसा आम हिले नहीं, मतलब बहुत बुरी तरह से हिल रहा था। तो पॉपकॉर्न भी काफ़ी गिर गया और समय समय में वो जिस तरह का एक्सपीरियंस होता है उस तरह का पानी भी छिटक आते हैं और कुर्सी को संभाले बैठने में या फिल्म को देखे तो बहुत एक अलग से एक्सपीरियंस था।
राइट।
आप लोगों को भी देखना चाहिए।
हम्म।
जो बीमार बीमार है वहाँ फिल्म देखने मत जाओ, फोर डी एक्स में कमर उमर टूट जाएगा, खिसक जाएगा।
बिल्कुल देखने ना जाए।
बाकी देखना चाहिए, वो एक्सपीरियंस है।
अच्छा एक्सपीरियंस। और बॉलीवुड की कोई आखिरी फिल्म जो अभी आपने देखी हो, लेटेस्ट देखी हो?
वो एक फिल्म देखा था, ये क्या, अरे एक, एक घर में ही शुरू होता है, एक घर में ख़त्म होता है। नियत, नियत है क्या? नियत करके कोई फिल्म चल रहा है क्या अभी?
बॉलीवुड की कोई फिल्म आपने देखी?
हाँ,
ओके, कैसी लगी?
वो कोई थ्रिलर मूवी था,
ओके
शुरुआत से आखिर तक कुछ समझ में नहीं है। सबसे मतलब दुखी वाला मूवी है वो।
जी।
बहुत बढ़िया सा एक बंगला में शुरू होता है, वहीं ख़त्म होता है।
हम्म।
कौन किसको मार डाला वो भी मालूम नहीं है आखिर तक।
अच्छा, चलते चलते जल्दी जल्दी मैं आपसे दो तीन सवाल पूछ ले रही हूँ। फेवरेट एक्टर अगर बॉलीवुड में बात करें
सलमान खान, अक्षय कुमार,
तो? Favourite actress? बहुत सारी है क्या?
करीना कपूर
<laughs> आप इतना, आपने बहुत आ, समय लिया, मुझे लगता है बहुत सारी।
नहीं, मगर सोच रहा हूँ करीना कपूर का फिल्म देखने के लिए तो उस समय तो बिंदास हर एक मूवी देखते थे। बाकी अभी का लेटेस्ट का तो बहुत लोग हैं, फेवरेट ऐसा नहीं बोल सकते, but that time Kareena Kapoor, Rani Mukherjee was one, they, they were my favourites.
हम्म, हम्म, hmm. बहुत बहुत शुक्रिया हमसे ये खास बातचीत करने के लिए और अपना वक्त देने के लिए। Thank you so much.
But honestly Kareena Kapoor is good actress.
अरे वो है सर, वो थोड़ी सी एरोगेंट है, but she is, she is like good actor.
नहीं, बट, बट उसमें थोड़ा सा वो एरोगेंस नहीं रहेगा तो एक्ट्रेस कैसा बनेगा?
अच्छा सर आप अच्छा सर बताइए कि, कि किसमें उसने बहुत अच्छी एक्टिंग की है?
किसमें?
एक्टिंग की बात नहीं कर रहे हो।
क्या? क्या?
आशीष गलत की गलत।
आशीष जी सही बात है।
अरे मैं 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 बिल्कुल सही बात, मैं उनके मूड का आदमी हूँ।